हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से होंगे। दोस्तों मैं वैसे आपका बहुत बहुत स्वागत है KA Films में। दोस्तों आज जो हम आ गए हैं पूसा में, यानी कि Samastipur के पूसा में, और यहाँ पर जो है सो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कृषि विश्वविद्यालय में जो है सो मेला का आयोजन किया जाता है हर साल कृषि मेला का। तो हम यहाँ पर आ गए, आपको शुरू से अंत तक सब कुछ दिखाएंगे। और ये मेला जो है सो 2024 का है, जो कि 24 तारीख से 26 तारीख तक रहने वाला है। तो बने रहिए आप लोग वीडियो में शुरू से अंत तक, सारा कुछ यहाँ पर दिखाने वाले हैं हम, वो भी सिनेमेटिक रूप में। दोस्तों इस मेले में आते ही हमें बहुत सारे स्टॉल देखने को मिलते हैं और इतने सारे स्टॉल हैं कि हम रास्ता भी भटक जाते हैं, किधर जाना है पहले और किधर जाना है बाद में। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे पौधे हैं जो कि लिखा हुआ है, मैं कुछ ज़्यादा समझा नहीं पाऊँगा आपको, आप जो है सो पिक्चर में ही देख सकते हैं, जो कि बहुत सारे पौधा का जो है सो वैरायटी है, नस्ल है, तो आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों ज़्यादा जानकारी लेने के लिए आप यहाँ पर आ सकते हैं स्टॉल पे, बहुत सारे लोग जो है सो हैं आपको हेल्प कर देंगे इस चीज़ के बारे में जानकारी लेने के लिए, अगर आप किसान हैं तो। और हमें पता है कि अगर आप किसान हैं तभी ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगेगा देखने में, वरना आप नहीं देखें। यहाँ पर देख सकते हैं आलू वगैरह। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे हाथों से बनाया हुआ चीज़ें हैं जो कि बांस के द्वारा शायद बनाया गया है। और दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे चीज़ें ऐसे बनाए गए हैं जो कि हमें एक मिनी यानी छोटे नमूने के तौर पर देखने को मिलता है, जो कि हम बड़े लेवल पर भी उसके अपना सकते हैं। तो आप लोग स्टॉल पर आकर के स्टॉल पर जो मौजूद रहेंगे उनसे आप इसके बारे में जानकारी ज़्यादा ले सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं गन्ने की हर तरह की किस्म है यहाँ पर। दोस्तों यहाँ पर एक और स्टॉल आपको हम दिखाने वाले हैं, मछली का स्टॉल है यहाँ पर, जो कि इस बार जो है सो हमें कुछ नया देखने को मिला है। तो यहाँ पर बहुत सारे मछलियों की वैरायटी है, जहाँ पर देख सकते हैं आप ये झींगा मछली। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे वैरायटी के फिश हैं, यहाँ पर देख सकते हैं ये कुछ सुनहरा कलर, गोल्डन कलर का जो है सो देखने को मिलता है और बहुत ही खूबसूरत देखने को भी लगता है। और यहाँ पर देख सकते हैं एक ओम्पोक, क्या नाम है पता नहीं, ये मछली है किस वैरायटी का, आप लोग comment बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। और बढ़ते हैं आगे, देख सकते हैं यहाँ पर ये मोती वाला है सीप जो कहते हैं। और यहाँ पर और एक मछली है जो कि प्रति 10 रुपये पीस आपको यहाँ पर मिल भी जाएंगे, जिसे आप खरीद भी सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं छोटे-छोटे सुनहरा मछली। और यहाँ पर गोल्ड फिश जो कि 60 रुपये प्रति पीस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप ले सकते हैं और घर ले जा कर के आप सौ पीस में भी रख सकते हैं। और देख सकते हैं कितना अच्छा देखने में भी लगता है। यहाँ पर खाने के लिए भी उपलब्ध है फिश फ्राई, जो कि आप टेस्ट भी कर सकते हैं, कैसा लग रहा है पता नहीं, मैंने तो नहीं किया। और यहाँ पर देख सकते हैं लकड़ी का बनावटी चीज़ें जो कि है।
और बहुत सारे यहाँ पर यंत्र वगैरह जो है सो कृषि यंत्र जो है सो देखने को मिल जाएंगे, मशीन वगैरह देख सकते हैं, जिसका प्रदर्शनी ही खास तौर मेला का जो है सो टारगेट होता है। और किसानों को नई नई चीज़ें दिखाना, जैसे कि देख सकते हैं ये फार्मूला जो है सो मतलब बनाया गया है एक नमूना, वो आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। किस तरह से मतलब आर्टिफिशियल यहाँ पर जल का बनाया गया है, लेकिन आप भी उसका उपयोग कर सकते हैं मछली पालन के लिए या कुछ और के लिए बड़े लेवल पर भी। तो छोटे लेवल पर यहाँ पर करके दिखाया जाता है, आप बड़े लेवल पर उसको कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, आपको दिखाते हैं हम यहाँ पर कुछ बांस की जो है वैरायटी आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि आप लगा सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे बिक्री का जो सो यहाँ पर देख सकते हैं छोटे बड़े पौधे भी आपको देखने को मिल जाएंगे, जहाँ ये स्टॉल पर आप आ सकते हैं। और यहाँ पर कुछ डिजाइनें प्रदर्शनी के लिए दिया गया है। दोस्तों यहाँ पर हालांकि आपको बहुत सारे पौधे, वैरायटी, फूल वगैरह की जो सो मिलने वाले हैं, तो आप आ सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर बहुत सारे सब्जी का वैरायटी, सब्जी का तो मेन आपको हम आगे दिखाने वाले हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों खेती किस प्रकार से की जाती है वो यहाँ पर दिखाया गया है। और रजनीगंधा दस रुपये का दो पीस है, पता नहीं क्या है वो। और देख सकते हैं यहाँ पर हम अभी घुस चुके हैं दोस्तों मशरूम हब में। और यहाँ पर पिछले बार भी हमने दिखाया था जो पर मशरूम की बहुत सारे वैरायटी चीज़ें जो मशरूम से बनाई जाती है वो यहाँ पर उपलब्ध आपको देखने को मिल जाएंगी। तो आप मशरूम हब में आकर के मशरूम का जो है सो बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगे, वो आप ले सकते हैं। अभी हम निकल चुके हैं मशरूम हब से और यहाँ पर आगे देख सकते हैं एक छोटा डेमो फिर से हमको दिखाया जा रहा है, जो कि गाँव में गाय को कैसे रखते हैं या मतलब वो सब दिखाया जा रहा है। और यहाँ पर कुछ फ्रूट्स हैं। और अब यहाँ पर आगे दोस्तों ड्रोन को देखने के लिए, जो कि खेतों में उपयोग कृषि के लिए किया जाता है, खाद वगैरह या कीटनाशक छिड़काव के लिए, इसका भी हमने पहले वीडियो में जो सो किया है। और यहाँ पर दोस्तों लाइव ड्रोन उड़ते हुए हम देख सकते हैं, तो टेकअप कर लिया ड्रोन ने, देख सकते हैं आप। और ये किसानों के लिए एक कहीं ना कहीं बहुत ही उपयोगी चीज़ है, तो आप यहाँ पर आकर इसकी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। और दोस्तों बता दें कि ये मेला जो है सो चौबीस से छब्बीस तक रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को, आप लोगों को दोस्तों अगर अच्छा लग रहा है तो आप लोग हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं हम। और यहाँ पर बहुत सारे प्लांट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों फिर से आपको यहाँ पर बहुत सारे फूल जो है सो फ्लावर जो है देख सकते हैं बहुत सारे। और यहाँ पर ट्रैक्टर की भी प्रदर्शनी लगी हुई है नए नए मॉडल की। और अब हम दोस्तों घुस चुके हैं सब्जी वाले में, यहाँ पर बहुत प्रकार के देख सकते हैं, लाल, पीले, हरे, पता नहीं गोभी है, बैगन की हर तरह के साइज, गोल, लंबा, मोटा, ताज़ा, ना जाने दोस्तों अनगिनत प्रकार की सब्जियां यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। मतलब अगर भिंडी है तो उसके दस प्रकार कम से कम जरूर आपको देखने को मिल जाएंगे। देखिए शिमला मिर्च है, इसके भी बहुत सारे प्रकार आपको देखने को मिल जाएंगे। आलू ही है तो आलू के बहुत सारे प्रकार मैंने आपको पहले वीडियो में भी बता चुका हूँ, यानी दो हज़ार तेईस वाले में।
और अभी 24 वाला है ये। तो दोस्तों एक बात कहें कि ये कृषि मेला ही है और यहाँ पर कृषि संबंधित ही ज़्यादा चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पर देख सकते हैं मूली है, गाजर है और गाजर ही है तो उसकी बहुत वैरायटी है। यहाँ पर ब्रोकली है। और चलिए अब जो है सो हम यहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं और उससे पहले हम आपको यहाँ पर ये दिखा देते हैं, ये देखो कदीमा है यानी कोहरा इसको शायद बोलते हैं। और यहाँ पर औषधि के पौधे हैं कुछ, पता नहीं, देख सकते हैं, हमने तो समझा था वो मूली है। और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे फ्लावर की वैरायटी है, रंग बिरंगे अतरंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और दोस्तों एक बात बता दें आपको, यहाँ पर बाहर यानी कि मेला के ग्राउंड में जो है सो बहुत सारे सेल्फी पॉइंट भी बनाए गए, तो आप लोग सेल्फी भी ले सकते हैं। और चलिए अब यहाँ से हम निकलते हैं इस हब से, यानी सब्जी वाले हब से। और देख सकते हैं दोस्तों हमारे पीछे बैकग्राउंड। और यहाँ पर दोस्तों ये जो देख सकते हैं मशरूम की शायद पकौड़ी वगैरह दिया जाता है, वो भी आप चख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं पर रोकते हैं और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो आप लोग हमें comment बॉक्स में जरूर बताइएगा और अपनी राय जरूर दीजिएगा। हम कहीं पर अगर कोई गलती की है तो उसका भी आप हमें राय जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।